उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में रहने वाले चौहत्तर साल के कारीगर Babu Ram Yadav को पीतल के बर्तनों पर बारीक नक्काशी के उनके खास हुनर के लिए पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा जाएगा।
मैं इंग्रेविंग का काम करता हूँ बर्तन के ऊपर,
किस चीज़ के बर्तनों पर?
पीतल के।
अच्छा, कितने सालों से कर रहे हैं?
मैं सन बासठ से कर रहा हूँ सर।
परिवार में और कौन कौन है?
परिवार में सब हैं, बेटे हैं, बहुएँ हैं, पोता है, पोती हैं।
अच्छा, ये काम आपने कैसे सीखा था? क्या पुश्तैनी काम था या?
नहीं साहब, ये सरकारी सेंटर में काम सीखा था, नॉन फेरी में। वहाँ हमारे गुरु श्री अमर सिंह जी थे, उनके पास मैंने काम सीखा था।
Babu Ram Yadav पिछले छह दशक से ज्यादा वक्त से पीतल नक्काशी में अपना खास योगदान दे रहे हैं।
और बहुत खुशी है पूरे परिवार से।
हम्म। अच्छा।
खूब सुबह से शाम तक बच्चे खूब आशीर्वाद दे रहे हैं अपने दादा को।
हाँ, कभी आपने सोचा था आपके पति जो है इंग्रेविंग का काम करते हैं, दस्तकारी करते हैं, तो इतना बड़ा अवार्ड मिलेगा?
सोचा नहीं था और अब हुआ तो बड़ी खुशी हो रही है।
अच्छा।
कभी इस बात को सोचा नहीं था।
हाँ।
यहाँ तक पहुँचेंगे हमारे पति।
घर में कौन?
बाबू राम के मुताबिक उनके शिल्प कौशल को देश विदेश में खूब पहचान मिली है। दुनिया भर में वे 40 से ज्यादा प्रदर्शनी लगा चुके हैं।
स्टेट अवार्ड मिला था सन पिचासी में।
अच्छा।
हाँ, फिर राष्ट्रीय पुरस्कार मिला सन बयानवे में। उसके बाद में शिल्प गुरु मिला सन चौदह में।
अच्छा।
अब इसकी घोषणा कर दी गई है साहब पद्मश्री की।
मुरादाबाद में दूसरी बार Padmashri Award मिला है आपको, इससे पहले दिलशाद हुसैन जी को मिला था।
जी,
मुरादाबाद के हैंडीक्राफ्ट को इससे कितना बढ़ावा मिलेगा?
बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा साहब, और आगे मिल रहा है। देश विदेश में इसकी बड़ी कामयाबी रहेगी अगर ये सब भारत सरकार हमारे साथ में करती रही और मोदी जी का हमें साथ मिलता रहा तो।
भारत सरकार ने इस साल पाँच पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 110 पद्मश्री पुरस्कारों का ऐलान किया है।
गुड़िया तुम भी दो मिठाई इनके मुँह में।